हेलो दोस्तों, Quarterly results में आज HDFC AMC के रिजल्ट्स आए। अगेन ये आ, मेरे पोर्टफोलियो का लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो आयल से। लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो जब भी मैं बोलता हूँ मतलब कि 10-15 साल तक इसमें कुछ सोचना नहीं है, ठीक है, उसी को मैं लॉन्ग टर्म बोलता हूँ, ठीक है। जैसे कल आई सी लम्बार्ड के रिजल्ट थे, उसमें भी मैंने यही बात बोला था, लॉन्ग टर्म। लॉन्ग टर्म मेरा मिनिमम 10 से 15-20 साल टाइप का है, ठीक है, मतलब काइंड ऑफ कि मेरे को नहीं बेचना टाइप, अनटिल अनलेस बहुत ही इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में और इस पर्टिकुलर कंपनी के साथ कुछ प्रॉब्लम दिखता है तो। अदरवाइज ये कंपनियाँ ऐसी कंपनियाँ हैं जो कि डिकेड्स तक रहने वाली हैं और एकदम फुल cash machine है, एकदम फालतू सा एनवायरनमेंट होगा फिर भी ये एकदम पैसे कमाएंगी, प्रॉफिट ही कमाएंगी, ठीक है। मैं बताऊंगा कि क्यों, ठीक है। तो उसी सीरीज में HDFC AMC है जो कि आपको केवल ये पैसे देने वाली है, केवल प्रॉफिट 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 ऐसे टाइप की कंपनी है। हाँ, आ, मतलब मैं I am not able to visualise कि कौन सा ऐसा केस होगा जिसमें कि HDFC AMC उसमें पैसे नहीं बनाएगी, ठीक है। तो देखते हैं इसके ओवरऑल जो रिजल्ट्स हैं, ठीक है। तो आते हैं हम लोग डायरेक्टली HDFC AMC के, मैंने निकाल के इधर में रखा है, ये आज इसके रिजल्ट्स के बाद अपडेट हुए हैं, ठीक है। तो इसमें मैं क्या करूँगा, आपको केवल जो इम्पार्टेंट वाले जो चीज़ें हैं, जो जो आपको समझना चाहिए, जो आपको जानना चाहिए, उसी पे मैं लेके चलूँगा, ठीक है। और उसका इम्पोर्टेंस क्या है, ठीक है। तो सबसे बातें हैं एसआईपी फ्लो। कोई भी एएमसी होगी, ठीक है, वो एएमसी ज़्यादा पैसे कमाएगी जिसमें इक्विटी वाला जो पार्ट हो ज़्यादा हो, ठीक है। जनरली जो एसआईपीज होती हैं वो मोस्टली हंड्रेड परसेंट इक्विटी की लोग लगाते हैं, ठीक है। डेट की एसआईपी बहुत कम लोग लगाते हैं, ठीक है। तो आप समझिए कि इनका अगर इस माहौल, कोविड का माहौल देखिए, कोरोना का जब से माहौल आया है तब से mutual fund में बहुत सेलिंग दिखी है, और स्पेशली जब मार्केट बढ़ा हुआ है तो मतलब ये पिछले पिछले दो तीन चार पाँच महीने से आयल से कि रिडेम्पशन बहुत बढ़े हुए हैं, ठीक है। उस रिडेम्पशन में भी जो एसआईपी रहती है वो आपको सबसे ज़्यादा कशन देती है किसी भी एएमसी को, किसी भी mutual fund को, क्योंकि वो थोड़ी स्टिकी होती है, हाँ, वो इतना जल्दी निकलती नहीं है, ठीक है। आप एक महीने कुछ खराब हो गया, चाहे कुछ कुछ उथल पुथल आ गया, आप फिर भी थोड़ा स्टिक रहते हैं कि ठीक है यार थोड़े पैसे जा रहे हैं ना, रुके रहो, ठीक है। और आदमी जैसे जैसे तीन साल चार साल पाँच साल जगह उस एसआईपी में रहता है तो he started seeing the profit, because it's a rare rarest of chance that कि पाँच साल एसआईपी में रहो और आपको पैसे ना बने, ठीक है। ये स्टोरी अलग है, mutual fund क्यों कैसे ये बात हम लोग अलग करेंगे, लेकिन इसमें देखने वाली बात है कि जो एसआईपी का फ्लो है, अभी भी इनका एसआईपी का जो फ्लो है वो it has increased, ठीक है। इवन जो number of SIP accounts also हैं, ठीक है, क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़े हैं, ठीक है। That is really good कि इस, इस टाइम में भी लोग एसआईपी इंक्रीज किए एचडीएफसी में, तो ये बहुत बड़ी अच्छी बात है जहाँ के रिडेम्पशन दुनिया भर के हुए हैं, ठीक है।
एसआईपी का कंट्रीब्यूशन भी बढ़ा है और एसआईपी मतलब कि जो एसआईपी बढ़ी हैं उसके कंट्रीब्यूशन भी उसके बढ़े हैं। <clears throat> अच्छा, अब आगे आते हैं हम ये, ये मार्केट शेयर, मार्केट शेयर एक कंपैरेटिव, कंपैरेटिव वाले जाते हैं, वहाँ पे डायरेक्टली अच्छा से दिखेगा। इसमें है, मैं निकालता हूँ उसको, वो मेरे को कुछ खास नहीं लगा, कहाँ गया। इसमें बहुत सारा डेटा है, बहुत सारा डेटा है इसमें, ठीक है, जो कि आधा तो मुझे नहीं समझ में आया कि इसका, इसका इम्पोर्टेंस क्या है। तो जो इम्पोर्टेंस वाला है उसको हम देखते हैं, ठीक है। अब ये है सितंबर 20 का, ये है दिसंबर 20 का, मतलब क्वार्टर टू क्वार्टर। तो क्वार्टर टू क्वार्टर देखिए यहाँ पे 14.1% शेयर था मार्केट शेयर, लेकिन ये इंडिविजुअल एसेट मार्केट शेयर है, ठीक है। 14 से 13.8 है, मैंने घटा है, लेकिन यहाँ पे देखिए आईसीआईसीआई का भी घटा है, एसबीआई ने इंटेक किया। एक्चुअली एसबीआई और एक्सिस, एक्सिस देखो एक्सिस फिफ्थ नंबर पे आ गई, हाँ मतलब निप्पॉन को भी पीछे छोड़ दिया। अब मतलब नेक्स्ट चांस है वीएसएल को भी छोड़ देगा पीछे, क्योंकि Axis has a very strong distribution also. और एक्सिस की खास बात यह है ना, एक्सिस का कोई भी फंड उठा के देखो, मतलब they have, they have got the process, ऐसा मेरे को लगता है। इवन HDFC AMC से मुझे एक्सिस की जो mutual fund है, जो उनके लोग हैं ना, they are really very powerful I can say, ठीक है। I myself experience with their Axis, जो टैक्स सेवर फंड है, मतलब कमाल का है, कमाल का है। समहाउ मैं काफ़ी दिन से स्टिक हो गया और like that is the best mutual fund ever I have invested, I can say, ठीक है, the best of the return which I have experience. यदि कोई भी मुझे ये बोलता है कि कौन से mutual fund स्टार्ट करें, तो मैं तो बोलता हूँ कि आप टैक्स हो, टैक्स के लिए देना हो या ना देना हो, सबसे पहले आप स्टार्ट करो एक्सिस mutual fund के टैक्स सेवर से, ठीक है। Again disclaimer, I am just talking about education, I am not a SEBI registered advisor, so okay, so my advices are only on the what I have experienced, okay, just for a educational information, okay, nothing else. Apart from that never take as advice. So कभी आप क्लेम करोगे कि मेरे चलते आपको नुकसान हुआ या फायदा हुआ, प्लीज नो, मेरे चलते आप कुछ खरीदोगे नहीं, मेरे चलते आप कुछ बेचोगे नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे देखने वाली बात है कि जो एसबीआई ने बहुत अच्छे से मेंटेन किया है, मतलब they have done really well. ICICI घटा, एचडीएफसी घटा, ठीक है। और दिसंबर 19 से यहाँ पे तो काफ़ी फॉल दिख रहा है, काफ़ी फॉल। अगर ग्रैब करने वाला तो एसबीआई एमएफ, मतलब कि SBI MF is really doing very very nice, very nice, ठीक है। Because उनका प्रेजेंस बहुत तगड़ा है, बहुत प्रेजेंस है, even tier 2 cities, tier 3 cities, वहाँ तक इतना तगड़ा प्रेजेंस है कि उनका जो बैंक का, बैंक के थ्रू जो mutual fund वो बेचते होंगे ना, that will be very very strong, ठीक है। तो, निप्पॉन एज यूजुअल, मैं पिछले साल भी एक वीडियो बनाया था कि निपॉन, एबीएसएल, इन लोगों को they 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 can not come to two three four, ठीक है। That's why आज के डेट में अगर H D C M F है, कल को अगर आपका आई सी आई सी आता है तो आई सी आई सी लीजिए, क्योंकि इनके जो इनके जो टच पॉइंट्स हैं, ठीक है, जैसे take example of H D F C, H D F C mutual fund, H D F C bank है जहाँ से ये लोग बेचते हैं, एच इनके पास डेटा के नाम पे जितना समझे H D F C, H D F C housing के जितना डेटा है, H D F C Ergo का जितना है, H D F C life insurance का, मतलब इनके पास डेटा इतने ज़्यादा है माइन करने के लिए, एनालिटिक्स लगाने के लिए, ठीक है, कि they will be always having some kind of like advantage. इनके फंड्स यदि तगड़े परफॉर्म नहीं करेंगे तब भी इनको बहुत एडवांटेज होगा। और मैं बताऊं, अभी ये जो mutual fund है ना, it's very very nascent stage, very nascent stage, ठीक है। मतलब mutual fund has not grab the attention of even one percent of Indians, ये हालत है। इमेजिन करो कल दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट ऐसे लोग बढ़ेंगे, अब बढ़ना ही बढ़ना है, क्योंकि धीरे धीरे देखो गोल्ड, गोल्ड का एक अलग मैंने वीडियो बनाया था कि गोल्ड क्यों नहीं बढ़ेगा आगे, ठीक है, क्योंकि देश बदल रहा है, ठीक है, देश बदल रहा है। एक सिंपल सा एक, एक लाइन बता दूं आपको कि आप देखोगे 2014 और 2017, दो हज़ार, दो हज़ार बीस, इतने दिन में जो गोल्ड का जो यूएसडी, यूएसडी जो है वही बहत्तर तिहत्तर रुपये इधर उधर करता रहा। पहले क्या होता था, पहले हर छह साल से सात साल में तीस चालीस परसेंट तो यूएसडी ही मतलब कि अप्रिसिएट हो जाती थी। तो उससे क्या होता था कि गोल्ड लगता था कि बढ़ रहा है, लेकिन एक्चुअली गोल्ड का प्राइस आपको उसके टर्म में, यूएसडी के टर्म में कभी नहीं बढ़ता था, ठीक है। जो बढ़ता था वो आईएनआर के जो कन्वर्जन था उसके चलते दिखता था कि बढ़ रहा है, लेकिन बढ़ता नहीं था, ठीक है, ये इश्यू है। <clears throat> तो <clears throat> अब आगे आते हैं, आ, नीचे चलते हैं। तो ये ये थोड़ा सा मतलब कोई खास नहीं, इनको काफ़ी मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। आ, अब आगे आते हैं, इनका ये डिस्ट्रीब्यूशन। और देखो डिस्ट्रीब्यूशन में इनका H D F C bank के through five point three percent contribution है, ठीक है। अदर बैंक्स के through nine point six percent, M F D national distribution direct, direct का जो है ना डायरेक्ट बढ़ता जा रहा है, ठीक है। डायरेक्ट देखो क्या क्या इसका असर पड़ रहा है कि टोटल में इतना, और ये बहुत ही अच्छी बात है कि डायरेक्ट जितने डायरेक्ट चलने के चलते इसका दिखाऊंगा कि इसका असर क्या हुआ है। आगे आओ, ठीक है। और देखो डिजिटल प्रेजेंस जो है ये है फिजिकल, रेड वाला फिजिकल है। तो 2015 से आज तक देखो ये 70 परसेंट केवल 16 परसेंट रह गया, 30 परसेंट एटी फोर परसेंट बढ़ गया। तो जैसे जैसे electronic format, electronic digital platform पे लोग जाते जाएंगे उसके चलते इनके एक्सपेंसेस कम होते जाएंगे। तो केवल अपने एक्सपेंसेस कम करने के वजह से ही ये दुनिया भर का इनके पैसे बचाएंगे ये लोग, ठीक है। अब इसको समझते हैं डायरेक्टली यहाँ पे आके।
तो टोटल इनकम जो है वो घटा है, ठीक है। ये देखो, देखिए एक खेल देखिए इसमें कि कितना गजब का चीज़ चल रहा है। ये इसमें आते हैं डायरेक्टली, कोई क्यू और क्यू वन क्यू जाते हैं, नाइन मंथ वाला नहीं देखते हैं, क्यू वन क्यू में देखते हैं। तो इनकम जो है यहाँ पे आठ परसेंट घटा है। अदर इनकम के कारण थोड़ा इनके रेवेन्यू आए हैं। ये अदर इनकम क्या होता है पता है? ये जो H D F C M C जितने प्रॉफिट कमाती है, not the complete profit is distributed as dividend, ठीक है। तो बाकी जो रेस्ट पैसे होते हैं they keep as asset, जो कि इन्वेस्ट करते हैं। तो वो investment, that investment has very strong ability to give lot of money, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल देखो, एक बरस में यहाँ यहाँ देखो कितने का डिफरेंस है, ठीक है, ऑलमोस्ट माने पाँच सौ करोड़, पाँच सौ मिलियन ज़्यादा है, ठीक है, मतलब पचास करोड़ रुपया। तो टोटल इनकम फाइव नाइन्टी फाइव आया। अब देखो एक्सपेंसेस के देखो, ये ब्यूटीफुल चीज़ है, यही आपको समझना है इसमें कि पहले Q three F Y twenty में जो था, पिछले में क्वार्टर में था बारह सौ साठ मिलियन, मतलब एक सौ छब्बीस का, एक सौ छब्बीस करोड़ का एक्सपेंस था, अभी एक सौ बारह पर का एक्सपेंस है, ठीक है। तो इनके एक्सपेंसेस भयानक तरीके से मतलब घट गए। वो क्यों? कोविड में लोग घर से काम किए, तो बाकी सब जैसे ऑफिस से कुछ ऑफिस छोड़े होंगे, तो ऐसे ऐसे एक्सपेंसेस। यही एच डी किसी भी एमसी का एक सबसे बड़ा खूबी है कि for the same expense they will keep on growing, ठीक है। एक नया mutual fund ऐड हुआ या फिर mutual fund में एसआईपी बढ़ रही है, आदमी नहीं बढ़ रहा है, एक्सपेंस नहीं बढ़ रहा है, वही दुकान है, वही ऑफिस है, वही लोग हैं, लेकिन एसआईपी का अमाउंट बढ़ता जा रहा है, एसआईपी टोटल एसआईपी बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो उसके चलते लास्ट में आके प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है 369 करोड़ का प्रॉफिट बने वो पाँच परसेंट बढ़ा हुआ है। तो देखिए टोटल इनकम कम हुआ, लेकिन, आ, लेकिन जो इनकम जो, जो रेवेन्यू से इनकम, रेवेन्यू से इनकम मतलब जो चला रहे हैं हम, ऑपरेट कर रहे हैं, लेकिन revenue from other income is like ये, ये हमेशा देखने वाला है। जब मार्केट बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा तो ये इनकम हमेशा बूस्ट कर देगा, ठीक है। ये एक एडवांटेज रहा इनका। तो कुल मिला जुला के ये बोलेंगे कि ये माहौल अभी इतना ज़्यादा तगड़ा नहीं है, नहीं तो आइडियली ये पैसे और ज़्यादा बनते, पाँच परसेंट नहीं, आराम से मतलब इनके बारह चौदह परसेंट क्वार्टरली इम्प्रूवमेंट का चांस है, ठीक है, इन सब कंपनी में। तो देखो तीन हज़ार, तीन हज़ार सत्तर करोड़, तीन सौ सत्तर करोड़ का अगर प्रॉफिट है, इमेजिन करो कि ये करीब करीब तेरह सौ करोड़ का प्रॉफिट हो गया ईयरली। तो ये तेरह सौ प्रॉफिट, अब आप और भी देख लो, यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे कैसे इनके प्रॉफिट्स बढ़ते जाते हैं फॉर the same expense. यही ब्यूटी है इनकी कि यहाँ पे देखो टोटल सेल्स फोर सिक्सटी नाइन था, ठीक है, ये हुआ। एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस लगभग घटते जा रहे, घटते जा रहे, ठीक है।
एक आएगा कि थोड़ा सा वो हो जाएगा, रुक जाएगा, लेकिन प्रॉफिट कॉन्टीन्यूसली कॉन्टीन्यूसली ऐसे बढ़ता जाता है, ठीक है। तो यही इन इन कंपनियों की यही सबसे बड़ी खासियत है कि इनके एक्सपेंस जो होंगे नियर अबाउट सेम रहेंगे, नियर अबाउट सेम रहेंगे, लेकिन जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट इसके चलते देखो बढ़ते जाएंगे। यहाँ पे देखो 709 से सीधे 431 करोड़ का दो, मार्च 2020 तक था। तो इनके एक्सपेंसेस कैसे काटेंगे, बहुत तरीके हैं इनके पास, लेकिन at the same time operating profit बहुत तेज बढ़ेगा। मार्जिन देखो, पीएम ऑपरेटिंग मार्जिन 57%, 66%, 80%, 79। तो मतलब ये कंपनी ही अलग है सब, इन कंपनी को कोई जोड़ तोड़ ही नहीं है। इधर में आओगे R O C 46.8, R O E 30.96, मतलब अमेजिंग। क्या इनके सामने एच यू एल वगैरह कुछ नहीं है, ठीक है, जिस तरह से कंपनियां आगे फ्यूचर में बनने वाली है। तो इसी के साथ मैं क्लोज करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। हम्म, आपको अच्छा लगे, कुछ आपको कमेंट हो, प्लीज़ do comment अस। कुछ भी आपको कुछ सवाल की क्वेरी हो, कुछ भी तो हमको बताएं, ठीक है। और कमेंट जरूर करें, कमेंट करने से थोड़ा पता चलता है कि what people are thinking, okay. तो बहुत बहुत धन्यवाद।